हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे life saving medicine की, जो कि emergency condition में यूज़ की जाती हैं। फ्रेंड्स, इन सभी मेडिसिन से हम किसी के जीवन को बचा सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप मेडिकल फील्ड से जुड़े हैं या मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं या फिर आप मेडिकल स्टूडेंट हैं तो इन सभी मेडिसिन की जानकारी होना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की वीडियो। हमारा सबसे पहला injection है dopamine injection, जो कि बेसिकली लो बीपी में यूज़ होता है। फ्रेंड, जब किसी पेशेंट का बीपी नहीं आता और स्लो हार्ट रेट रहती है और कार्डियक अरेस्ट की भी शिकायत रहती है तो तब भी हम इस injection का इस्तेमाल करते हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट injection की, वो है हमारा adrenaline injection. इसका बेसिकली यूज़ कार्डियक अरेस्ट में किया जाता है और फ्रेंड्स, इसका यूज़ एनाफाइलेटिक शॉक में भी किया जाता है। अगर किसी मेडिसिन का रिएक्शन हो जाए तो उसको एनाफाइलेटिक शॉक बोलते हैं। और इसका नेक्स्ट यूज़ सुपरफेशियल ब्लीडिंग में भी होता है। देखिए फ्रेंड, कभी-कभी बहुत ज़्यादा चोट लग जाती है जिससे कि बहुत ज़्यादा ब्लड निकल जाता है तो उसको हम सुपरफेशियल ब्लीडिंग बोलते हैं। और इसका यूज़ अस्थमा में भी किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट injection की, वो है atropine injection. फ्रेंड्स, इसका यूज़ हम ब्रेडिकार्डिया में करते हैं। जब हार्ट रेट डिक्रीज़ होता है तो हार्ट रेट को बढ़ाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ज़्यादातर इसका यूज़ सर्जरी के टाइम किया जाता है। और फ्रेंड्स, इसका next use saliva production decrease करने के लिए भी किया जाता है। दोस्तों, नेक्स्ट injection है calcium gluconate. इसका बेसिकली यूज़ हाइपोकैल्सीमिया में किया जाता है। फ्रेंड्स, जब बॉडी में कैल्शियम की कमी हो जाती है तो उसको हाइपोकैल्सीमिया बोलते हैं। और इसका नेक्स्ट यूज़ हम हाइपरकैल्मिया में भी करते हैं। इसका मतलब होता है कि पोटेशियम का लेवल बढ़ जाना। पोटेशियम के लेवल को कम करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसका यूज़ मैग्नीशियम की टॉक्सिसिटी को भी कम करने के लिए किया जाता है। और फ्रेंड, नेक्स्ट injection है एमियोडेरोन। यह एंटी अरिथमिक होता है। हार्ट की रिदम को मेंटेन करने के लिए एमियोडेरोन का यूज़ करते हैं। और नेक्स्ट injection है हमारा dextrose injection. यह फ्लूइड्स फॉर्म में होता है। फ्रेंड, यह डी ट्वेंटी फाइव परसेंट और फिफ्टी परसेंट में आता है। इसका यूज़ बेसिकली हाइपोग्लाइसीमिया में होता है। हाइपोग्लाइसीमिया में शुगर लेवल कम हो जाता है। फ्रेंड्स, यह शुगर लेवल को बढ़ाने के लिए दी जाती है। और फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट injection की, वो है हमारा नाइट्रोग्लिसरीन injection. फ्रेंड्स, इसका यूज़ हम हाइपरटेंशन में करते हैं और साथ ही इसका यूज़ चेस्ट पेन में भी करते हैं, जिसको हम बेसिकली एंजाइना पेक्टोरिस भी बोलते हैं। और फ्रेंड्स, injection की बात करें तो ये होता है सक्सिनाइल कोलिन, जिसका यूज़ हम शॉर्ट टर्म मसल रिलैक्सेंट में किया करते हैं। फ्रेंड्स, इसकी ज़रूरत सर्जरी के टाइम पड़ती है, जिससे कि टाँके आसानी से लग पाए, जिससे कि नीडल इजीली क्रॉस हो जाए मसल में, इसलिए इसका यूज़ करते हैं। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और फ्रेंड्स, हमें कमेंट बॉक्स में नेक्स्ट टॉपिक भी आप सजेस्ट कर सकते हो। Thank you so much watching for my video.